नमस्कार दोस्तों, भारत में कर या टैक्स की चोरी को रोकने के उद्देश्य से नगद लेन देन को हतोत्साहित किया जाता रहा है। अतः भारत सरकार समय समय पर व्यक्तियों और व्यवसाय के लिए नकदी के ज़्यादा प्रयोग न करने के लिए Income Tax के प्रावधानों की घोषणा करती है। Income Tax एक्ट के द्वारा मुख्यतः सात ऐसे लिमिट लगाए गए हैं जिससे अधिक नगद लेन देन करने पर उसे Income Tax डिपार्टमेंट का नोटिस आ सकता है और तदनुसार एक्शन भी लिया जा सकता है। इस वीडियो में मैं इन्हीं सात लिमिट्स पर प्रकाश डालूँगा, जिसको क्रॉस करने पर आपको परेशान होना पड़ सकता है। पहला लिमिट है डिपॉजिट्स इन सेविंग अकाउंट्स। यदि किसी बैंक में आपका सेविंग्स अकाउंट्स है और उसमें आप एक लाख रुपए तक जमा करते हैं, नगद जमा करते हैं, तो कोई बात नहीं, परंतु यदि आप एक लाख रुपए से अधिक नगद राशि डिपॉजिट करते हैं तो बैंक इसकी सूचना Income Tax डिपार्टमेंट को दे देगा और उसके बाद Income Tax डिपार्टमेंट आपको नोटिस जारी कर इस नगद राशि के स्रोत की जानकारी मांग सकता है। दूसरा लिमिट है डिपॉजिट्स इन करंट अकाउंट। यदि आपका किसी बैंक में करंट अकाउंट है और उसमें एक वित्त वर्ष में 50 लाख रुपए से अधिक का डिपॉजिट या विड्रॉ करते हैं तो बैंक इसकी जानकारी आयकर विभाग को भेज देगा और उसके पश्चात Income Tax डिपार्टमेंट का नोटिस आपको प्राप्त हो सकता है। तीसरा लिमिट है डिपॉजिट्स इन फिक्स्ड डिपॉजिट। यदि आप बैंक में नगद राशि जमा कर उसका फिक्स्ड डिपॉजिट करवाना चाहते हैं तो यह जानना आपके लिए बहुत जरूरी है। यदि आप एक वित्तीय वर्ष में 10 लाख रुपए ज्यादा नगद राशि के फिक्स्ड डिपॉजिट करवाते हैं तो इसकी जानकारी बैंक Income Tax डिपार्टमेंट को दे देगी। यह रूल पोस्ट ऑफिस में जमा किए जाने वाले फिक्स्ड डिपॉजिट पर भी लागू होगी। चौथा लिमिट है रियल इस्टेट या अचल संपत्ति में इन्वेस्टमेंट। वैसे संपत्ति की खरीद या बिक्री पर कोई रोक नहीं है, परंतु यदि आप एक वित्त वर्ष में 30 लाख रुपए से अधिक का रियल एस्टेट नगद राशि को देकर खरीदते हैं तो उस संपत्ति को रजिस्टर करने वाले अधिकारी इसकी सूचना Income Tax डिपार्टमेंट को दे देंगे और इसके अनुसार Income Tax डिपार्टमेंट आपको नोटिस जारी कर सकती है।
पांचवा है क्रेडिट कार्ड के थ्रू पेमेंट। आजकल किसी सामान की खरीद पर क्रेडिट कार्ड से पेमेंट का चलन हो गया है। अतः यदि आप एक लाख रुपए से अधिक क्रेडिट कार्ड के बिल का भुगतान नगद पेमेंट से करते हैं तो क्रेडिट कार्ड कंपनी इसकी सूचना आयकर विभाग को दे देगी और इसके आधार पर आपको नोटिस इशू हो सकता है। छठा है फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट्स में निवेश से संबंधित। यदि आप mutual fund, bond, debenture, share इत्यादि में 10 लाख रुपए से अधिक नगद राशि का इन्वेस्टमेंट करते हैं तो आयकर विभाग आपके पिछले वर्ष के Income Tax रिटर्न की जाँच कर सकता है। और सातवां, किसी बिजनेस या प्रोफेशनल्स को भुगतान करने की स्थिति में यदि आप कोई सामान एक बार में एक दिन में खरीदते हैं या सेवा प्राप्त करते हैं और उसके बदले दो लाख रुपए से अधिक का भुगतान नगद राशि को देकर करते हैं तो बिजनेसमैन या प्रोफेशनल्स के द्वारा यह जानकारी Income Tax डिपार्टमेंट को भेज दी जाएगी। इसी क्रम में मैं यह भी बताना चाहता हूँ कि Income Tax डिपार्टमेंट से नोटिस मिलने का यह अर्थ नहीं है कि आप गलत हैं या आपको एक्स्ट्रा टैक्स भरना पड़ेगा। इस नोटिस का तात्पर्य यह है कि विभाग आपके द्वारा खर्च की गई राशि का स्रोत जानना चाहता है। यदि आपका वह स्रोत वैध है या वह काला धन नहीं है तो फिर आपको डरने की आवश्यकता नहीं है। आप एक अच्छे कंपनी सेक्रेटरी या चार्टर्ड अकाउंटेंट की मदद से नोटिस का रिप्लाई भेजकर निश्चिंत हो सकते हैं। आशा है आपको यह वीडियो ज्ञानवर्धक लगा होगा। हमारे चैनल से जुड़े रहने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करने की कृपा करें। आपके कमेंट्स या सुझाव का हमें इंतजार रहेगा। आपका दिन शुभ हो। जय हिंद।